योग शारिरिक और मानसिक हर तरह की समस्याओं का निवारण नेच्रल तरीके से करता है मोटापे की समस्या से परेशान हो या फिर तनाफ से ग्रस्त हो नेमित योगा अभ्यास करने से आपको दोनों परेशानियों का हल मिलता है वही सही तरीके से योगा अभ्यास करने से आपकी नैच्छल तरीके से लंबाई भी बढ़ सकती है अगर आप भी अपनी लंबाई बढ़ाना चाहते हैं तो ऐसे में आपको कौन से योग करने चाहिए चलिए आपको बताते हैं सबसे पहले बतादे आपको ताडासन करना चाहिए इस आसन को करने के लिए अपने दोनों एडी और पंजो के बीच कुछ दूरी बनाकर सीधे खड़े हो जाएए दोनों हातों को कमर की सीध से उपर ले जाएए और हतेलियों और उगलियों को मिला लीजिए वही अपनी नजर को सामने और गर्दन को सीधी रखें पैरों की एडियों को उपर की और उठाते हुए पूरे शरीर का भार पंजो पे दे इसके इलावा आप शीशासन भी कर सकते हैं लंबाई बढाने के लिए योगासन करते समय घुटनों के बल बैट जाए आप सांस लेते हुए सिर को घुटनों से होते हुए फर्ष तक ले जाए दोनों हातों की उंगलियों को सिर के पीछे से पकड़ते हुए पीछे की भाग को सहारा दे आप पैरों को धीरे धीरे उपर उठाए और एकदम सीधा रखें आप इसके लिए दीवार का सहारा ले सकते हैं आप अपने शरीर को सीधा रखें संतुलन बनाते हुए इस पोजीशन में 20 सेकंड तक रुकें इसके लावा आपको बता दे हैं आप ब्रक्षासन कर सकते हैं लंबाई बढाने के लिए इस योगासन को करने के लिए फश पर एक पैर के बल खड़े हो जाएं अब हातों को बगल में रखें और बाएं हात पर खड़े होते हुए दाहिने पैर को घुट्टों पर मोड लें इस अवस्था में संतुलन बना कर रखें फिर दोनों हातों को सिर के ऊपर से उठाते हुए कोहनी को मोडें अब अपनी हतेलियों को आपस में मिला लें धीरे धीरे सास लेते हुए कुछ देर इस पोजीशन में रहें और फिर दूसरे पैर से भी यही प्रक्रिया दोहराएं